अब कि तक इसमें कुछ चेंज़ेश नहीं आए 1 आकě रेप इन्डिया में रेप नहीं इंडिया में आए इंडिया में तो हर जग ही हो रहा है धार हर दुनिया में हो रहा है हर देश में हो रहा है बट स्पेशली ऐसे क्या चीज़ है कि इतनी ज़्यादा प्राउलम हो चुकी है तुमरे इस तू लेट स्टेंड़ फोर वोमन तोड़े ठीक है अब जब भी हम रेप की बात करते हैं तो रेप एक ऐसा इस्यू है जहां पर जब किसी के साथ सद्टनली यह चीज होत प्राइब इसा गुजरा हो क्यों ऐसा होता है अकुरिंग टुदी एंसे आर्वी गॉववर्मन की एजनसी है एक्शली नैश्नल क्राइम डिकार्ट भीरो एक इस केसज पर भी एवरी डे एटी शिकज ऑत एक ऑपे केसजी होते हैं लेकिन अम बात करें अनरजिस्टर्ट टीक है अनरजिस्टर्ट इससे भी जादा होंगे अगर उन यह जो 86 cases है वो तो recorded है बहुत सारे cases recording नहीं होता है अगर वो भी आ जाए तो 86 से ज़्यादा कई गुना हो जाएगा ऐसा क्यों होता है अभी आपने सुना होगा तो ब्राजिलियन couples ठीक है and they are vloggers actually यह लोग टूर कर रहे थे इंडिया के बहुत सारे parts में already यह लोग travel कर चुके थे बट स्पेशली इंसिदेंट हुआ था जारकंड में की अरगर में गैंग रेप्ट हो किया चो कि तुमका डिक्षिक में लास्ट वीक and she's actually 20 years old so they were actually exploring India at that time यह लोग explore कर रहे थे हैं अलग लग चीजों की especially it's a very proud thing for Indians कोई explore करने आता है अपने देश में but वहीं once again there are a lot of animals as well in here ठीके बहुत सारे animals है जो की they just hungry for the body right because if they need a body of a woman तो यह activity हुई यह रेप हुआ जो की बहुत ही ट्रेजिक था honestly and बहुत सरे you know निशान भी आया है और नुकसान भी पहुचान ही कोशिश की around 70 to 7 to 8 लोग थे वहाँ पर that actually they were committing this kind of things right or mostly they are around 21 to 20 years of the age so what are the reason behind why the reason the reason why the India has increasing rape cases okay kya reasons है कि rape cases हो होते ही जाते हैं इंडिया में जब हम बात करें so firstly the lack of police of officer female police officer के बात करें right जब ही हम बात करेंगे mostly in India police officer mostly male right mostly they are male but the second thing is के बात नहीं female police officer जब रहती है then the reason is कि the women's they are quite comfortable with them right comfortable feel होता है बहले पुलिस कोई भी उचाओ female हो male but especially जब फुमिन फीमल पुलीस officer रहती है तो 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 बहुत सब्सक्राइब करते हैं कि I mean बहुत लोग ब्लीम करते हैं कि it's happening because of the clothes you know short clothes चोटे कप्डे से but this is not a reality actually चोटे कप्डे से not अगर चोटे कप्डे की बात करें तो फिर बहुत सारे countries the Europe भी है फिर इसमें America भी है फिर वहाँ पे इतना क्यों नहीं होता है ठीक है इतना क्यों नहीं होता है फिर वहाँ पे so reason यह नहीं है blame for inappropriate clothes that's not a reason third is no public safety yeah this is the point public safety नहीं है आप बाहर रात के बारा बजे एक बजा घर के बाहर नहीं निकल सकते freely especially being a woman being a girl it's not possible ठीक है आप safely जाहीं नहीं सकते so public safety is one another aspect right accepting and domestic violence exactly domestic violence भी इसमें बहुत बड़ा reasons है कि जब आपके साथ ही domestic violence यह हो जाता है किसी के साथ तो फिर डरा डरा सहमा सहमा रहना and kind of you know आप बहुत ज़्यादा वह feel करने लग जाते हो कि आप कुछ कर नहीं सकते हो especially kind of you know vulnerability कह सकते हैं एक तरीके से and discouragement of rape victim to the compromise ठीक है जब भी किसी साथ especially rape victims compromise हो जाता है I mean you know they give a compensation ठीक कंपनेशन दे दिया जाता है कि आप पैसे ले लिए इसके बद दे right so this is a things कि आप जब compensating कर रहे हैं तो कहां से कोई you know law follow करेगा especially जब इनकी भी बात करें in couples के तो इनको भी compensate किया था police ने but especially compensation it is not the conclusion of this right तो यह सारी की चीज़े है और हम बात करते है कि what are the preventive measures against the rape cases क्या क्या प्रवंसे प्रवंटी मेजर्स हो सकते हैं जब हम बात कर रेप cases की so first thing is conducting a session of safety tips for wherever they are right कि sessions you know firstly sessions conduct का रहाना चाहिए especially for females right girls की how to protect yourself you know safety tips देनी चाहिए कि आप अपने आप गया से सिफ कर सकते हैं because reason यह है कि इंडिया में literacy rate तो बढ़ रही है no doubt the females are also getting educated but the reason is the loophole is की safety की जब हम बात करें तो safety वो चीज उतने अच्छे से नहीं हो पा रही है right जितने अच्छे से literacy हो पा रही है so second thing to provide all the information to the police if required सारी चीज़े information आप collect करे especially जब भी आप ऐसे situation में trap हो तो आप ज्यादा ज्यादा कि आप information to collect करें ताकि आप जब भी आप ऐसे situation में आशको या फिर कभी भी आओ तो पुलिस के requirements से आपका सारी information रहेगे तो आप easily पुलिस भी अपना काम कर पाएगी लॉबी अपना काम कर पाएगा और सब कुछ चीज़ अच्छी अच्छी होगी तो क्रिट अवरनेस बाउट इस बात करें तो किसी इंसान को पता ही नहीं कि सब्सक्राइब तो जब वह फिर ऐसे सिच्वेशन फस्ट जाता है मिन फसली जब वह उसके साथ में रेप स्पेशली हो जाता है तब उसे समझ याता है कि what happened actually so this is a difference कि good touch bad touch for kids especially जचोड़े बच्चे उनको भी अवेर करना बहाँ जरू है right being all alone right being alone is a one another thing alone is also you know i mean you're a citizen of india you have a right you know you have fundamental right gap you can reside anywhere but once again um alone rena that's another thing look they have chance to do this kind of things right so keep your cell phone charge with you uh once again you can echo cheese a key to be a penjaro take it up up not cell phone amisha happiness after a kid right your cell phone should be always with you right so these are things and especially a party body craft is a society and for everyone especially no doubt and what are the punishment actually the punishment you know accounted to the indian penal court uh 376 that actually talk about the in the rape and when we talk about rape that especially 8060 when we talk about 8060 when we talk about 8060 seven years ago 10 years ago right like a lot of money about current to ask about the other record rate punishment house for 20 years ago right once again 120 year ago and keep us going to imprisonment record the again right to school uh jail was a key but once again other uh if a girl is being raped right uh school south i mean especially if a girl died at the time of this incident so uh mostly the death penalty is also uh you know also way to execute them death penalty bs according to the indian penal court 376 right so it's really offense i mean no doubt um yeah or i can i you're right that's the really shameful for society it's really shameful so thank you so much for for this i hope you like this video and thank you for you you